ये आकाशवाडी का प्रसारण है विविद्ध भारती संगीत सरिता इन दिनों आप सुन रहे हैं श्रंखला बांसुरी वादन में पंडित पन्नालाल घोष का योगदान जिसमें आप सुन रहे हैं बांसुरी वादक के इल गिंडे से रेणु बंसल की बातचीत आज सुनिए इस स्वेश्रंखला की सातवी कड़ी सभी शोताओं को हमारा नमस्कार गिंडे जी अभी तक आपने पन्नालाल जी की बांसुरी के गाई की अंग और तंतकारी अंग के बारे में हमें बताया आज आप उनकी ठुमरी वादन शेली के बारे में हमें बताये खयाल वादन के साथ साथ उपशास्त्री वादन में भी पन्नाव अभुजी समान अधिकार रखते थे ठुमरी गायन की सारी बारी कियां उनके वादन में पाई जाती थी यहां तक की पूरब और पंजाब धंग की खुबियां उनके ठुमरी वादन में उभर कर आती थी इस तरह वादन में गायकी के सारे अंग कुशलता से दिखा पाना क्या कठिन नहीं था? बिल्कुल होता है लेकिन ये सारे अंग आत्मसात करने के लिए पन्ना बाबुजी ने कई गुरुओं से विभिन्न बाते सिखी पन्ना बाबुजी के ठुमरी वादन के बारे में हम और सुनते हैं श्री नित्यनंद हल्दिपूर से श्री हल्दिपूर एक ऐसे भागेशाली युवा बासरिवादक है जिने बच्पन में ही सही बाबुजी को करीब से देखने का मौका मिला शास्त्रिय संगीत की कोई भी मैफिल में हमें ख्याल और ठुमरी सबसे ज़्यादा सुनने मिलेगी जैसे अलग-अलग चीज गाने के लिए अलग-अलग तरह की तालिम लिनी पड़ती है और गले को अलग तरह के ढाचे में डाला जाता है वैसे ही साज बजाने वालों को भी ठेट, शास्त्रिय या ठुमरी अंग बजाने के लिए अलग-अलग तयारी करनी पड़ती है दोनों की पेशकर्ष अलग है और दोनों का अंदाज भी अलग ऐसे बहुत ही कम गायक वादक है जिनका ख्याल और ठुम्री गायन पर समान अधिकार हो जब हम इस अंदाज में सोचते हैं तो दिमाग में गायकों में सबसे पहला नाबाता है उस्ताद बड़े गुलाम अली खाँ सहाब का अब वादकों में स्वर्गिय पन्नालाल गोश जी का पन्नालाल जी ने शास्तिय संगित की तालीम मैहर के सुप प्रसिद्ध संगित तद्या आचारे अलाव दिन खान से पाई इसके अलावा उस्ताद खुशी महमत और पंडित ग्रिजा शंकर चक्रवर्ति से भी उनको संगित का मार्ग दर्शन मिला क्योंकि मेरे पिता ये उनसे सिखते थे मैं उनको बच्पन से जानता हूँ प्यार से लोग उन्हें पन्ना बावो कहते थे उनकी ज्ञान पिपासा ने मुझे बहुत ही प्रभावित किया किसी भी राक की शुद्धता रख के बजाना उनका प्रमुक देयरा उनकी संगेत के दुष्टी बहुत ही व्यापक थी ठुम्री के विविद अंगों का उन्होंने खास अभ्यास किया और उनकी बारी किया समझे वे जब ठुम्री कजरी टपा या दादरा बजाते तो वो चीजे स्वरोद्वारा मुर्तिमंथ हो जाती चोटे चोटे तुगड़ों से बनती टपों की ताने मुर्चना भेट का विस्तार गिलकरी ताने उनके वादन की पैचान थी मुर्चना भेट का विस्तार तो वो बहुत ही सुन्दर करते थे आई ये उनी की बजाई एक खमाश ठुम्री सुनते हैं और इसमें खास करके उनका कुमल निशार लगाने का अंदाज इसको प्राधन देकर वे राक सोहनी का अविर्भाव निर्मान करते हैं अविर्भाव निर्मान करते हैं अविर्भाव निर्मान करते हैं अविर्भाव निर्मान करते हैं कर दो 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 है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अब उनी की बजाई राग पिलू की ठुमरी इसमें उनका पंचम लगाने का खास अंदा सुनिये जिसमें राग भिरवी का अविर्भाव होता है पिलू जो इसे राग में उनको चालिस से भी अधिक ठुमरिया कंटस सथी कर दो कर दो कर दो खुर्ण कर दो कर दो कर दो फो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल, या झाल. पन्ना बाबो को लोग संगीत में भी काफी रुची थी उनको बंगाल की बहुत सारे बाउल धुने और भट्याली गित कंटस्ते लोग संगीत में भी उनका दुष्टिकों शास्त्री ही था यानि कि उसमें भी वो शुद्धता रखने का आगरह रखते थे वो जब भट्याली धुन बजाते तो लोगों को गीत के शब्र सुनाई देते अरुष्टिकों अरुष्टिकों शास्त्री कि प्लें में भाई मोगों का यानिकि यानिग आगरह रखनागा रामगों के लिए हैं। हुआ हुआ है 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 है